आपका बहुत स्वागत है अब income verify इस तरह होगी पहले BLOs का चक्कर होता था, लोकल कमेटीज का चक्कर होता था, अब फैमिली आइडी इनकम का ने ने जो है उनको चार्ज दे दिया गया है, विश्तार से समवाद वे चर्चा करूँगा, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, हर याना फैमिली आइडी हो, हर याना वे केंदर सरकार की छोटी बड़ी योजना हो, हर याना वे केंदर का कुछ भी ऐसा हो, जिसका लेना देना आपसे हो, जो आपके काम की खबर हो, सबसे पहले सबसे तेज सटीक वे विश्वसनी देता हूँ, यदि आप मेरे साथ जुड़े होता आप ये नहीं कह सकते कि मुझे पता कब ये योजना आई, कब चली गई, या तो आप मेरे साथ जुड़े नहीं, या फिर मेरे को आप देखते नहीं, साथ योजना हरिगाने का भी लिंक दे दिया है, आप मेरे साथ इस टेलीग्राम ग्रूप पर जरूर जुड़े, तुरंत अपडेट देते हैं, अब इस धम लोग होता है, डी से डी, डी डेवलोपमेंट होता है, पी से पनचायत होता है, और से ओफिसर होता है, यानि खंड एवंवविकास पनचायत आधिकारी इसको हिंदी में कहा जाता है, इसकी और तहसीलदार को तो आप सभी जानते होंगे, जिसे जो है ये गजेट्रिड अफिसर राजपत्रित अधिकारी तहसीलदार होता है, तो सात्यों इनकी रिपोर्ट के बाद ही अब ते होगी फैमिली की इनकम, आप तक क्या था, बी अलो होते थे, लोकल सेक्टर कमेटीज होती थी, और पटवारी होता था, ये इनकम वेरिफाई करते थे, या पर ये इ अनिवारिये नहीं है, सभी सरकारी योजनाई फैमिली आइडी से जोड़ दी गई है, फैमिली आइडी में परिवार पहचान पत्र माई की वेरिफिकेशन में तहसीलदार हो बीडिप्यों भी अपनी रिपोर्ट देंगे, इससे पहले ग्रामिन छेतर की परिवार पहचान बीडियो को पास यही वही माम ले जाएंगे जो लोकल किमेंटी की रिपोर्ट में आए की वेरिफिकेशन आपस में मिलान नहीं हो पाएगी, तो दोस्तों जिनकी इंकम बार बार आप रिक्वेस्ट लगा रहे हैं, फिर भी इंकम यह सही करकर नहीं दे रहे हैं, तो उस व बीडिपियो के पास जाएगा, बीडिपियो इसकी वेरिफिकेशन करकर उसकी इंकम वहां वो करेगा, तो यह जो है, हरिगाना मानव संसादन विभाग ने सरकारी योजनाओं में को अब फैमिली आइडी से जोड़ दिया, इससे की आधार बैंक खाता, बिजली बिल, भु अब भी मानव सूदन संसादन विभाग के शमक्ष काफी जो है, ऐसे माम लाएं, जिन में परिवार अपने सदस्यों के आए पर अपत्ती जता सिकायत दर्ज करने, इसके बाद इंकम की वेरिफिकेशन का काम बढ़ गया है, अब जब तक फैमिली आइडी में सरकार द्वा विवस्ता यह है, आई की वेरिफिकेशन के लिए, यानि इंकम की जो वेरिफिकेशन है, उसकी नई विवस्ता देख लो, सबसे पहले पांच सदस्यों की लोकल कमेटी बनाई गई है, इसमें BLO, फैमिली आइडी का ओपरेटर, वालेंटियर, स्टूडेंट या वालेंटि या सोसल वर्कर सामिल है, इसके बाद सेक्टर कमेटी में पांस सदस्यों है, इसमें PGT, BLO है, परिवार, पैजान, पत्तर, पोर्टल का ओपरेटर, वालेंटियर, स्टूडेंट, वालेंटियर, सोसल वर्कर है, अगर किसी फैमिली आइडी की आई वेरिफिकेशन में लोकल और सेक्टर कमेटी की रिपोर्ट में भिनता पाई जाती है, तो एडी सी उपिस पोर्टल पर सिकायत दर्ज होगी, तो यह जो है, नया तरीका यह कर दिया गया है, साथियों, यह दो, एक तो लोकल कमेटी बनाई गई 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 पांस सदस्यों की, एक बनाई गई गई कमेटी, income verification के लिए आपने वो किया, दोनों कमेटी, एक कमेटी तो दिखा रही है, एक 89 से कम, और एक कमेटी दिखा रही है, एक 80 से ज्यादा, तो दोनों में हो गई, अलग-अलग अब सरकार इसको 88 से कम दरसा या, एक 80 से जादा दरसा है, तो ऐसी दसा में क्या होगा, ऐसी से कम बता दी तो तहसिलदार और BDPO पास नहीं जाएगी यदि दोनों ने एकसी से ज़्यादा दिखा दी तब भी नहीं जाएगी यदि एक कम दिखाता है एक ज़्यादा दिखाती है लोकल कमेटी सेक्टर कमेटी सेक्टर कमेटी ज़्यादा इंकम में सही वे दुरूस्त कर दिया जाएगा दूसरा जिनकी इंकम बार-बार उस्व करने पर भी सही नहीं हो रहे हैं उनकी रिपोर उनका भी ब्यूडी प्योर तैसिलदार ही वो करेगा तो में द जानकरी पसंद आई होगी जानकरी अच्छी लगी होगी चैनल सब्सक्र लाइब जरूर करें बहुत बहुत दने माद जाहिए जाहिए भार जाहिए खरीकानास